नमस्कार दोस्तों, आप सही का the victory ADDA पे स्वागत है। जैसे कि आप सबको पता है कि कल की डेट या परसों की डेट पे आपका बीएसएफ में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का जो डिपार्टमेंट वाले थे, एलडीसी वाले, लिमिटेड डिपार्टमेंट कंप्यूटर एग्जामिनेशन वाले, उनका रिजल्ट आया, फाइनल रिजल्ट। उसमें एक एसआई स्टेनो पे आया और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पे 122 लोगों का रिजल्ट आया। अब बच्चों के मन में डाउट ये है कि जो डाइट वालों की सीट थी, जो तीन सौ इक्यावन सीट थी डाइट वालों की, क्या उनकी सीट अब कम हो गई होगी? 122 इसमें घटा देने पे क्या दो सौ उनतीस सीट हो गई होगी? तो इसी पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ, कुछ आपको पेपर्स में प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ, आपके डाउट भी दूर हो जाएंगे और आपको एक थोड़ा सा मोटिवेशन भी मिलेगा कि 122 सीट आप में थी कि नहीं थी, सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर सकते हैं आप और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, नीचे रेड का सब्सक्राइब बटन उसको प्रेस कर देना और टेलीग्राम पर जुड़ जाना, वहाँ पर इसकी पीडीएफ वगैरह मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कुछ आरटीआई, ठीक है। मैं आपको एक आरटीआई दिखाना चाहता हूँ। जो आरटीआई है मुझे पता है कि अप्रैल की ही आरटीआई है, ठीक है, हमारे किसी व्यूवर्स द्वारा डाली गई थी और मेरे मुझे भेजी गई थी। उनमें उन्होंने पूछा क्या था, उन्होंने बहुत अच्छी चीज़ पूछी थी। उन्होंने पूछा था कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में सीट कब है और उसका पेपर कब होगा। तो पेपर के बारे में उन्होंने बोल रखा था कि वेबसाइट पे जाओ और वहाँ पर पता चल जाएगा, जैसे कोई न्यूज़ आएगी तो बता दिया जाएगा। मगर यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको सीट के बारे में बताता हूँ कि सीट के बारे में जो डाउट है कोई डिपार्टमेंटल का आया उसमें, और उसमें एक सौ बाईस, एक सौ बाईस लोगों का सिलेक्शन हो गया हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पे, जो डिपार्टमेंटल वाले, ठीक है, एलडीसी वाले। और प्लीज़ थोड़ा सा वीडियो को ध्यान से देखा करें, मैंने उसमें बता रखा था वो डिपार्टमेंट वाले हैं, तो कुछ बच्चे कमेंट करते हैं कि अभी तो एग्जाम ही नहीं हुआ, तो ये डिपार्टमेंट वालों का है तो अलग चीज़ है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर गा नंबर में लिखा हुआ है, इसकी पीडीएफ मैं प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि मुख्य आरक्षक मंत्रालय यानी कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल सीधी भर्ती परीक्षा 2021-22, सीधी भर्ती। और जब इनका रिजल्ट आया था उसमें लिखा हुआ था लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन लिखा हुआ था। 21-22 में कुल दो सौ इक्यावन, तीन सौ इक्यावन सीट, यानी कि टोटल सीट कितनी है, तीन सौ इक्यावन सीट है, ठीक है, सीधी भर्ती परीक्षा में। अब कैटेगरी के अनुसार उन्होंने बताया था कि किस किस कैटेगरी में कितनी सीट है। जिन्होंने उसमें बताया था यूआर में, जर्नल में आपकी 177 सीट है, यूआर में, अनरिजर्व में। ईडब्ल्यूएस में, ईडब्ल्यूएस में आपकी सीट है 48, ओबीसी में, ओबीसी में सीट है आपकी 69 और एससी में आपकी 41 है और एसटी में आपकी 16 सीट है। ये टोटल उन्होंने सीट बताई है। देखिए डिपार्टमेंट वालों की सीट अधिकतर होता क्या है कि कभी-कभी उसी में मिक्स करके बताता है। जो नोटिफिकेशन आती है कि आपको पता है आईटीबीपी में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री की भर्ती आई है, उसमें उन्होंने खुद ही बोल दिया है कि डिपार्टमेंट वालों की सीट उसी है। मगर आपने बीएसएफ का सिलेक्शन प्रोसेस देखा होगा, उसमें हुआ क्या कि डिपार्टमेंट वालों का पेपर अलग हुआ, उनका फिजिकल अलग हुआ, उनका डॉक्यूमेंटेशन अलग हुआ, उनका मेडिकल अलग हुआ, उनका प्रोसेस पूरा ही अलग चल रहा है। और ये जो सीधी भर्ती है, सीधी भर्ती का मतलब है डायरेक्ट भर्ती। डायरेक्ट भर्ती का मतलब है जिसका किस फौज से लेना देना नहीं है, कोई रिजर्वेशन लेके नहीं आ रहा, डायरेक्टली फौज में आ रहा है। सीधी भर्ती में से आप लोग हो, उसमें लिखा गया कि कुल तीन सौ इक्यावन सीटें, ठीक है। अभी मैं इसलिए पूरी तरह से कंफर्म नहीं हूँ क्योंकि हमें ये नहीं पता था कि एलडीसी में कितनी सीट है। एलडीसी में सीट तो हो गया है कि एक सौ बाईस, एक सौ बाईस लोग टोटल हैं, ये तो हमें पता चल गया कि 122 लोग सेलेक्ट हुए हैं, मगर अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि सीट आई कितनी थी। जाहिर सी बात है जितनी सीट आई उतने में सिलेक्शन हुआ होगा, ये तो कंफर्म है, मगर हमें कोई नोटिफिकेशन नहीं मिला था। जैसे ये सीधी भर्ती का नोटिफिकेशन मिला था जिसमें तीन सौ इक्यावन सीट, आपको पता है 312 से तीन सौ इक्यावन हो गई थी, इसमें तीन सौ इक्यावन सीट आप देख सकते हैं सामने सामने लिखा हुआ है। अब ये कह पाना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा भी और नहीं भी रहेगा कि 122 सीट क्या इसमें शामिल है। अगर मेरे हिसाब से बात करेंगे तो यहाँ पर सीधी भर्ती लिखा हुआ है और तीन सौ इक्यावन सीट लिखी हुई सीधी भर्ती के लिए, तो मुझे ये लगता है जो ये 122 सीट है ये इसमें शामिल नहीं है। अगर 122 सीट शामिल होती तो यहाँ पर ये सीधी भर्ती का ना लिखते यहाँ पर, ठीक है, सीधी भर्ती ना लिखते, क्योंकि सीधी भर्ती में कभी भी एलडीसी वाले नहीं आते हैं। एलडीसी का मतलब ही है लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन। अगर आप आईटीबीपी की बात करेंगे, किसी और डिपार्टमेंट की बात करेंगे जिसमें एचसीएम की भर्ती आती है, वो हमेशा मेंशन कर देते हैं कि ये डिपार्टमेंट की सीट है, ये इसकी सीट है। और इसमें आप देख सकते हैं, इसमें इन्होंने अलग से जब इसका नोटिफिकेशन का रिजल्ट भी आया, बीएसएफ की वेबसाइट पे भी है, हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी है, तो उन्होंने उसमें लिख रखा था कि एलडीसी की सीट है और यहाँ सीधी भर्ती की बात हो रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि तीन सौ इक्यावन सीट केवल आपके लिए है, तो आप भरपूर प्रयास करें कि तीन सौ इक्यावन सीट में आपको एक सीट मिल जाए, ठीक है। 122 सीट से आपको मतलब नहीं होना चाहिए, आपको मतलब होना चाहिए केवल ही तीन सौ इक्यावन सीट से, ठीक है। तीन सौ इक्यावन सीट जो आपकी है वो है, जिसमें आपको मैंने बता दिया कि जनरल की एक सौ सतहत्तर सीट है, ईडब्ल्यूएस की अड़तालीस सीट है, ओबीसी की सिक्सटी नाइन और एससी की फोर्टी वन और एसटी की सोलह, ठीक है। ये पूरी आपको मैं बताना चाहता था, इसीलिए मैंने वीडियो बनाई ताकि मैं आपको ये बता सकूँ कि आप अपनी तैयारी को एकदम से वो मत करो, ऐसा लगे कि 122 सीट कम हो गई है, अब तो सीट भी कम हो गई, तैयारी करने का मन भी नहीं कर रहा। बाकी मैं और भी चीज़ें आपको बताता रहूँगा, एग्जाम डेट से रिलेटेड कोई न्यूज़ मिलेगी मुझे। और साथ ही साथ मैं जाते जाते ये भी कहूँगा आपसे कि अभी तक हमें कोई स्टे का नोटिस नहीं मिला है, तो बिल्कुल भी दिमाग में ऐसा ना रखें कि इस भर्ती पर रोक लगी, भर्ती रद्द हो जाएगी, ऐसा कुछ भी दिमाग में ना रखें। आप भरपूर तरह से तैयारी करते रहें, मेहनत करते रहें और आपका सिलेक्शन जरूर होगा। और जाते जाते मैं आपसे ये भी कहना चाहता हूँ, अगर आप आईटीबीपी की तैयारी कर रहे हो तो हमारे चार्ली बैच से जुड़ सकते हो। चार्ली बैच के लिए कुछ नहीं करना, हमारा ऐप डाउनलोड कर लेना है, the victory adda ऐप।
ठीक है, the victory Adda app download कर लेना है, प्ले स्टोर पे मिल जाएगा आपको मात्र फोर डबल नाइन में। अगर आप एस सी एम की तैयारी कर रहे हो, एनिमल ट्रांसपोर्ट की कर रहे हो, ट्रेड्समैन की कर रहे हो और टेलीकॉम की कर रहे हो, ठीक है, अगर आप इस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, एस I steno की कर रहे हो, तो मात्र फोर डबल नाइन में आपको हमारा बैच मिल जाएगा। अगर आपको ज़रूरत होगी तो आप बाई कर सकते हो, नहीं है तो कोई बात नहीं, अपने सेल्फ स्टडी भी इंसान कर सकता है, ठीक है। तो यही न्यूज़ थी, इसके पीडीएफ में आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा और बिल्कुल आप एकदम निश्चिंत रह के तैयारी करिए, मेहनत करिए और इस बार आपका सिलेक्शन भी होगा, ठीक है। और आपको एक सीट से मतलब है, क्यों परेशान होना है। तो अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.